हेलो दोस्तों, फॉरेन की दुनिया में आपका स्वागत है। मेरा नाम है कोमल और मैं रहती हूँ जर्मनी में। और अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सबसे पहले तो सब्सक्राइब करना, क्योंकि आपको इस चैनल पे बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने मिलने वाले हैं। और अगर आपने मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो Instagram पे भी करना, क्योंकि वहां पे मैं बहुत फ्रीक्वेंटली ऑलमोस्ट एवरी डे बहुत सारी स्टोरीज पोस्ट करती हूँ, बहुत सारी रील्स पोस्ट करती हूँ, तो आपको वहां से भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन पता लगेगी। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जर्मनी में आप अपार्टमेंट कैसे ढूंढ सकते हो और कैसे आसानी से मूव हो सकते हो। और इनफैक्ट मैं कुछ अपने एक्सपीरियंस भी कुछ शेयर करने वाली हूँ एंड आपको टिप्स भी बताने वाली हूँ जिससे आपको बहुत ही आसानी से अपार्टमेंट मिलने में हेल्प होगी। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो जर्मनी में आपको क्या लगता है सबसे ज्यादा डिफिकल्ट क्या है? जॉब मिलना? नहीं। लैंग्वेज सीखना? जर्मन लैंग्वेज? बिल्कुल नहीं। सबसे डिफिकल्ट है जर्मनी में अपार्टमेंट मिलना, क्योंकि यहाँ पे बड़ी सिटीज स्पेशली जैसे फ्रैंकफर्ट, म्यूनिख, बर्लिन, हैमबर्ग, इन सिटीज में इतनी ज्यादा डिमांड है और कंपैरेटिवली अवेलेबिलिटी कम है, तो यहाँ पे अपार्टमेंट मिलना इतना मुश्किल हो जाता है। इनफैक्ट मैं अपने एक्सपीरियंस से बता सकती हूँ, यहाँ पे तीन से छह महीने लग जाते हैं एक प्रॉपर घर मिलने में, वो भी रेंट पे। तो अगर आप मूव करने का प्लान कर रहे हो जर्मनी में तो I would suggest सबसे पहले यहाँ पे घर ढूंढना स्टार्ट करो। अब अगर आप इंडिया से ही ढूंढ रहे हो तो बहुत बेहतर रहेगा, आप इंडिया से ही ढूंढ के आ जाओ, क्योंकि यहाँ पे आने के बाद अगर आप ढूंढना स्टार्ट करोगे तो आपको पता नहीं कितना टाइम लगेगा। एंड स्पेशली जब आप आते हो आपको मे बी होटल में रुकना पड़ेगा या एयरबीएनबी करना पड़ेगा, उसके लिए वो ज्यादा एक्सपेंसिव होगा। तो I would suggest Germany move हो रहे हो तो इंडिया से ही घर ढूंढना स्टार्ट करो एंड पहले ही फाइनलाइज करो, ताकि यहाँ पे जब आ जाओगे तो आराम से वहां पे मूव होके रहना स्टार्ट कर पाओगे। एंड I would suggest कि अगर आप जर्मनी में किसी भी मेन सिटी में भी अगर घर ढूंढ रहे हो तो सिटी सेंटर से थोड़ा दूर होके, मतलब जो पंद्रह बीस मिनट आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट से पहुंच सकते हो, ऐसी जगह पे भी अगर आप घर ढूंढोगे तो थोड़ा सा कंपेरेटिवली आसान होगा आपको घर मिलने में, क्योंकि मेन सिटी में तो यहाँ पे बहुत ज्यादा डिमांड होने की वजह से बहुत ही ज्यादा टाइम लगता है। क्योंकि यहाँ पे पब्लिक ट्रांसपोर्ट बहुत अच्छा है, जर्मनी में कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है, तो आप बस, ट्रेन, इन पब्लिक ट्रांसपोर्ट से भी बड़े ही आसानी से सिटी सेंटर में पहुंच सकते हो। So I would suggest check करना कि आपकी यूनिवर्सिटी कहाँ है या आपका जॉब लोकेशन कहाँ है एंड कौन सी एरिया अच्छी है। थोड़ा रिसर्च करना पड़ेगा based on the city you are moving to, and उसके हिसाब से आप नियर बाय लोकेलिटीज भी चेक कर सकते हो। और एक इंपॉर्टेंट फैक्टर कॉस्ट का भी होता है, स्पेशली बड़ी सिटीज में अगर आप सेंट्रल लोकेशन पे कोई अपार्टमेंट ढूंढ रहे हो, जैसे मैं फ्रैंकफर्ट का एग्जांपल देती हूँ, one bedroom hall kitchen somewhere आपको होगा हजार से चौदह सौ यूरो में, और वही अगर आप पंद्रह बीस किलोमीटर के आसपास के रेडियस में देखोगे वही आपको वन बेडरूम हॉल कुछ मिलेगा आठ सौ से हजार के यूरो में। तो देखो कॉस्ट का भी इतना ज्यादा फर्क पड़ता है। तो ये तो रही कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आपको पता होनी चाहिए। और अभी हम बात करते हैं कि यहाँ पे अपार्टमेंट के टाइप्स क्या होते हैं। तो पहले बात करते हैं स्टूडेंट्स के लिए। तो स्टूडेंट जो है वो प्रेफर करते हैं यहाँ पे स्टूडेंट इन वोनहाइम, जो कि स्टूडेंट डॉर्म्स है, उनमें रहना, क्योंकि जब आप स्टूडेंट हो और आप ऐसे शेयरिंग बेसिस पे रहते हो तो आपको कॉस्ट भी कम पे करनी पड़ती है। एंड इनफैक्ट फर्निशिंग की अगर बात करें तो वो जो सारे अपार्टमेंट है तो वहां पे आपको बेड, स्टडी टेबल, अलमीरा, ये सारी चीजें प्रोवाइड की जाती है। एंड कॉमन एरियाज होते हैं जैसे कि किचन, वॉशरूम, ये भी आप शेयर कर सकते हो बाकी स्टूडेंट्स के साथ। एंड I think student के पर्सपेक्टिव से स्टूडेंट इन वोनहाइम में रहना या शेयरिंग में रहना एक बहुत ही सही ऑप्शन है, क्योंकि आप नई कंट्री में आते हो एंड आप जब शेयरिंग में रहते हो तो आप, आपको अकेला नहीं फील होता। आपको जब जरूरत चाहिए तो आपके साथ बात करने के लिए लोग हैं, प्लस आपके साथ और भी जर्मन स्टूडेंट्स होंगे तो आपकी जर्मन लैंग्वेज भी इंप्रूव होती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स है जो स्टूडेंट्स के लिए बहुत हेल्प होते हैं जब वो शेयरिंग में रहते हैं। और अगर मैं वर्किंग प्रोफेशनल्स की बात करूँ तो यहाँ पे जो बैचलर्स हैं वो भी प्रेफर करते हैं शेयरिंग बेसिस पे रहना। तो जैसे लगा लो एक बड़ा सा अपार्टमेंट है, वहां पे दो तीन बेडरूम्स है, तो हर किसी का एक अपना रूम होता है एंड जो कॉमन एरियाज है जैसे कि लिविंग एरिया एंड किचन, ये शेयरिंग बेसिस पे होता है। तो इस हिसाब से उनको बस जो कॉमन एरियाज है उसके एंड जिस रूम में वो रहते हैं उसी का प्राइस पे करना पड़ता है। तो वो भी एक बेनिफिशियल ऑप्शन होता है जब आप शेयरिंग में रहते हो। एंड सेपरेट अपार्टमेंट तो यहाँ पे होते हैं, तो फैमिलीज अपने कन्वीनियंस के हिसाब से two bedroom, three bedroom apartment ऐसे रेंट करना प्रेफर करती है। और एक इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे मैं बताना चाहूंगी कि अगर अभी टू बेडरूम, थ्री बेडरूम ऐसी बात हो ही रही है तो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है and that is Zimmer. Zimmer मतलब एक रूम। तो अभी इंडिया में क्या होता है, हॉल होता है, लिविंग रूम एंड बेडरूम होता है, तो उसे कहते हैं one bedroom hall kitchen. But Germany में जो लिविंग रूम है उसको भी एज अ रूम कंसिडर किया जाता है एंड बेडरूम जो है उसको भी एक रूम कंसिडर किया जाता है। तो जो वन बेडरूम हॉल किचन है उसको जर्मनी में कहते हैं Zwei Zimmer apartment, two room apartment. तो ये याद रखना, जब भी आप अपार्टमेंट सर्च करोगे तो टू बेडरूम, थ्री बेडरूम इस हिसाब से नहीं कंसिडर होता है यहाँ पे। टू बेड टू जिमर अपार्टमेंट मतलब हॉल और बेडरूम की बात हो रही है। तो अगर आपको दो बेडरूम हॉल किचन चाहिए तो आपको सर्च करना होगा ड्राई जिमर अपार्टमेंट। तो अभी बात करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर्स की and that is furnished and unfurnished apartment. तो फर्निश्ड, जैसे आपको पता है, फर्निशिंग में सब कुछ आपको फर्निश मिल जाएगा, आपको बस आपकी बैग लेके आनी है एंड रहना शुरू करना है। बट जो अनफर्निश्ड अपार्टमेंट्स है उसको अगर आप ढूंढ रहे हो तो बहुत सारी चीजों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि अनफर्निश्ड अपार्टमेंट लिटरली मीन्स कि बस दीवारें हैं, खिड़कियां, दरवाजे हैं, बस उसके अलावा कुछ नहीं है। Which means कि लिटरली आपको जो लाइट्स है उसका भी जो सेटअप है वो खुद लगाना होता है। आपको बस दिखेगा कि तारे लटक रही है, उसके बाद आपको खुद सारी वो चीजें बिल्डअप करनी पड़ती है। और जो सबसे शॉकिंग चीज मुझे जर्मनी आने के बाद एक्सपीरियंस हुई है वो ये कि जब मैं अनफर्निश्ड अपार्टमेंट सर्च कर रही थी तो मुझे किचन एरिया में लिटरली बस किचन की दीवारें दिखी, उसके अलावा ना कोई स्लैब, ना कोई सिंक, ना कोई गैस, मतलब कुछ भी नहीं था। मतलब यहाँ पे लिटरली अगर आप अनफर्निश्ड बोलते हो तो उसमें किचन भी नहीं इंक्लूडेड होता है। तो इसलिए आपको ये ध्यान देना जरूरी है कि जब आप अपार्टमेंट सर्च कर रहे हो तो उसमें चेक करना होगा कि किचन इंक्लूडेड है या नहीं। तो किचन में क्या क्या चीजें इंक्लूडेड होती है वो मैं आपको क्विकली बता देती हूँ। तो किचन में यहाँ पे आता है वो स्लैब, स्लैब यहाँ पे वुडन का होता है यूजुअली, एंड सिंक, प्लस आपको गैस स्टॉप आता है, and oven and microwave, dish washer और क्या होता है कैबिनेट्स, फ्रिज, ये सारी चीजें आपको मिल जाएगी किचन में। तो लोग यहाँ पे कोई कोई एक्चुअल में किचन खरीदते हैं एंड किचन का पूरा सेटअप ये इंस्टॉल करते हैं, इवन जबकि वो रेंटेड अपार्टमेंट में मूव हो रहे हो। एंड जब वो अपार्टमेंट वो खाली कर रहे हैं या किसी नई जगह पे जाते हैं तब लोग यहाँ पे इधर वो किचन सेटअप जो नेक्स्ट टेनेंट है उनको सेल करते हैं, या तो फिर वो अनइंस्टॉल करके जिस नई जगह पे वो जा रहे हैं वहां पे लेके जाते हैं एंड उस नई जगह पे जाके इंस्टॉल करते हैं अपना किचन। तो ये एक कॉन्सेप्ट है यहाँ पे जर्मनी में किचन का जो आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे जो किचन सेटअप है वो आप बाय करके इंस्टॉल भी करवा सकते हो, बट अगेन वो जो अप्लायंसेस है, वो जो किचन सेटअप है वो आपके चॉइस के हिसाब से उसकी प्राइस वेरी कर सकती है। तो अगर आपको इस सारे झमेले में नहीं पड़ना है, किचन बाय करो, उसको इंस्टॉल करो एंड फिर वापस सेल करो, तो सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा कि जब आप अपार्टमेंट सर्च कर रहे हो तो आपने बस ये फिल्टर लगाना है कि किचन इंक्लूडेड है, जैसे फिटेड किचन या फिर आइनबाउ क्यूशर ऐसे भी कहते हैं इसे। तो वो अगर होगा तो आपको बस उन्हीं अपार्टमेंट की लिस्टिंग आएगी जिनमें किचन इंक्लूडेड है एंड आपको वो सारे कॉम्प्लिकेशंस पे नहीं पड़ना पड़ेगा। और एक इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से आपके साथ शेयर कर सकती हूँ, वो ये कि जो आप अपार्टमेंट की एडवर्टाइजमेंट देखते हो उसके बाद ये भी जरूरी है देखना कि उनके डिस्क्रिप्शन में क्या लिखा है, क्योंकि बहुत बार ऐसे होता है कि डिस्क्रिप्शन में इतनी सारी चीजें लिखी रहती है, जैसे कि किचन आपको लेना होगा, फर्नीचर आपको जो पुराने टेनेंट का है वो बाय करना पड़ेगा, और ये मैंडेटरी चीजें होती है जो अगर आपने डिस्क्रिप्शन नहीं पढ़ा होगा तो आपको पता भी नहीं चलता। क्योंकि मेरे साथ ऐसे हुआ था कि एक अपार्टमेंट जो मैं देखने गई थी उस अपार्टमेंट के लिए मुझे तो मतलब सही लगा था अपार्टमेंट, उसकी प्राइस भी सही लगी थी, बट फिर उसके डिस्क्रिप्शन में ये लिखा था कि वो जो किचन है पांच हजार यूरो का सीमेंस का किचन आपको लेना होगा, प्लस जो पुराने टेनेंट है उनसे दो हजार यूरो का जो फर्नीचर है, उनका वार्डरोब एंड ये सारी चीजें बाय करनी होगी। तो ये सारी चीजें मुझे बाद में जाके पता लगी, हालांकि मैंने वो अपार्टमेंट लिया नहीं, बट ये सारी चीजें भी होती है जो आपको बाद में पता लग सकती है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट है पहले ही ये सारी चीजें पढ़ लेना या फिर पूछ लेना। और अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट की, और वो है रेंट से रिलेटेड। तो यहाँ पे जो रेंट है उसके भी टाइप्स होते हैं।
जैसे कि होता है cold rent and warm rent, तो उनको एक्चुअली कहते हैं जर्मन में Kaltmiete und Warmmiete। तो जो कोल्ड रेंट होता है वो होता है आपका बस जो accommodation है, जो घर है, अपार्टमेंट, उसका कॉस्ट, उसमें कोई भी यूटिलिटीज नहीं इंक्लूडेड होती है, जैसे आपका heating cost, gas, electricity, water, ये कुछ भी नहीं इंक्लूडेड होता है। और जो वार्म मीटर होता है उसमें इंक्लूडेड होती है आपकी यूटिलिटीज की कॉस्ट भी, जैसे कि water, heating cost, gas, electricity at times included होती है या आपको मतलब एक्स्ट्रा भी पे करनी पड़ती है। तो ये जो वार्म मीटर है वो होता है आपका एक्चुअल रेंट। तो आपको कोई भी अपार्टमेंट आप देख रहे हो तो ये देखना है कि वार्म मीटर कितना है उसका, instead of only focusing on the Kaltmiete जो कि कोल्ड रेंट है। तो आपको मेन इंफॉर्मेशन तो पता लग गई कि अपार्टमेंट यहाँ पे कैसे होते हैं, उनके रेंट का क्या टाइप होता है। और अभी बात करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की कि ये अपार्टमेंट सर्च कहाँ पे करे। तो आपको लगता होगा कि मैं आने से पहले ही कहाँ पे सर्च कर सकते हैं अपार्टमेंट हम, या फिर कैसे पता लगेगा। तो सबसे इजी ऑप्शंस मैं बताती हूँ आपको। बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स है जहाँ पे आप जर्मनी में पहुंचने से पहले ही अपार्टमेंट सर्च करना स्टार्ट कर सकते हो, जैसे कि Immobilienscout, Immowelt और फिर eBay Kleinanzeigen। And अगर आप शेयरिंग अपार्टमेंट सर्च कर रहे हो तो Wg-gesucht। और फिर कुछ स्टूडेंट्स हैं जो अगर यहाँ पे accommodation सर्च कर रहे हैं तो वो अपने यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे भी जा सकते हो। वहां पे एक स्पेशल कैटेगरी होती है accommodation करके, तो वहां पे भी आपको रेफरेंस मिल जाएगा कि आप कहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हो और वहां पे इंफॉर्मेशन सर्च कर सकते हो। इनफैक्ट मैं सारी जो वेबसाइट है उनकी जो लिंक्स है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वो लिंक्स चेक कर सकते हो। एंड एक इंपॉर्टेंट और एक चीज है जहां पे आपको अपार्टमेंट की इंफॉर्मेशन पता लगेगी, and those are the Facebook groups. तो फेसबुक पे आपको बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स मिल जाएंगे सिटीज के हिसाब से जहां पे accommodation की या अपार्टमेंट जो अवेलेबल है उनकी एडवर्टीजमेंट होती है। जैसे आप सर्च कर सकते हो, फॉर एग्जाम्पल मैं फ्रैंकफर्ट का एग्जाम्पल दे देती हूँ, जैसे इंडियंस इन फ्रैंकफर्ट या accommodation in Frankfurt, Wohnung in Frankfurt, ऐसे बहुत सारे ऐसे कीवर्ड्स है जिसके साथ आप सर्च कर सकते हो और ऐसे ग्रुप्स है जहां पे ये एडवर्टाइज होती है, तो वो आप चेक करना स्टार्ट कर सकते हैं। एंड जिन्होंने ये एडवर्टाइज पोस्ट करी है उनको आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो एंड फर्दर उनके साथ आप फॉलो अप कर सकते हो। तो अपार्टमेंट आप कहाँ पे सर्च कर सकते हो वो तो अभी आपको पता लग गया। इसके बाद इंपॉर्टेंट प्रोसेस आती है कि आप इनको कैसे अप्लाई कर सकते हो और इसका प्रोसेस कैसे होता है। तो देखो, आपने अपना अपार्टमेंट शॉर्टलिस्ट कर लिया जो आपको पसंद आ गया। इसके बाद इंपॉर्टेंट है आपने जो ओनर है या जो प्रीवियस टेनेंट है जिन्होंने वो एडवर्टाइजमेंट डाली थी उनको कांटेक्ट करना। तो सबसे इंपॉर्टेंट है आप जब अप्लाई करते हो तब आपने आपके बारे में इंफॉर्मेशन शेयर करनी है, जैसे कि आपका नाम क्या है, आप कितने टाइम से जर्मनी में हो, अगर नहीं आए हो अब तक तो कब अराइवल है एंड आप कौन से एम्प्लॉयर के लिए काम करने वाले हो, या आपके फैमिली में कितने लोग हैं जो मूव होने वाले हैं, आप वेजिटेरियन हो, आपके पास पेट है नहीं है, आपकी हॉबीज, तो आपके बारे में इन शॉर्ट इंफॉर्मेशन बतानी है एंड आपका जो डेजिग्नेशन है, अगर आप जॉब करने वाले हो किसी कंपनी में तो वो क्या है, या आपकी सैलरी क्या है, ये भी सारी इंफॉर्मेशन आपको शेयर करनी पड़ती है। तो it's very important कि आप आपके बारे में थोड़ा शॉर्ट में एक्सप्लेन करो, ऐसा नहीं कि बस बोलो कि मुझे ये अपार्टमेंट देखने में इंटरेस्ट है, मैं आना चाहता हूँ, बस इतने करोगे तो आपको इजीली शॉर्टलिस्ट नहीं किया जाएगा। तो ये भी कुछ क्राइटेरिया होते हैं, तो ये ध्यान जरूर रखना, स्पेशली अगर आप फैमिलीज के साथ मूव हो रहे हो तो। और जब आप अप्लाई कर लेते हो अपार्टमेंट्स को तो आपने ये भी ध्यान रखना है कि एक अपार्टमेंट के भरोसे मत बैठना, क्योंकि स्पेशली बिग सिटीज में it's very difficult, आपको अपार्टमेंट इतना आसानी से नहीं मिल सकता। तो इसलिए जितने भी आपको अपार्टमेंट अच्छे लग रहे हैं उनको अप्लाई करना स्टार्ट करो। जिनका भी रिप्लाई आ जाएगा कि आप देखने आ सकते हो, उसके बाद भी बहुत सारा क्राइटेरिया है, ऐसा नहीं कि आप देखने आ, आ जाओ और आपको इमीडिएटली फाइनलाइज किया जाएगा। बहुत सारे लोग अपार्टमेंट वो देखने के लिए आते हैं एक टाइम पे। ऐसा भी होता है कि एक टाइम स्लॉट दिया जाता है, उस टाइमिंग पे ऑलमोस्ट बीस से पच्चीस लोग पहुंच जाते हैं और उसके बाद भी कोई गारंटी नहीं होती कि जो आप अपार्टमेंट देखने गए थे वो आपको ही मिलेगा। तो जब तक आपको फाइनल कॉल नहीं आता <laughs> ओनर से तब तक कोई यहाँ पे गारंटी नहीं होती। मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, मैंने ऑलमोस्ट तीस से पैंतीस अपार्टमेंट देखे थे और ऑलमोस्ट मुझे तीन चार महीने लग गए थे एक अपार्टमेंट मिलने में। कुछ अपार्टमेंट तो मुझे खुद पसंद नहीं आए थे, बट यहाँ पे बड़ा ही मुश्किल था। मतलब पता नहीं ऐसे क्यों, एग्जैक्टली मैं रीजन नहीं जानती। ऐसा है कि वो जर्मन्स को प्रेफर करते हैं या फिर यूरोपियंस को प्रेफर करते हैं, एंड उसके बाद वो मतलब ये भी देखते हैं कि पी आर है किसी के पास या सिटीजनशिप है, मतलब कौन से क्राइटेरिया के ऊपर शॉर्टलिस्ट करते हैं, that I am still not sure. But it's important कि आप अगर अप्लाई कर रहे हो तो मैक्सिमम को अप्लाई करो ताकि एटलीस्ट कहीं पे तो शॉर्टलिस्ट हो जाए। तो आपको एक बार अपार्टमेंट मिल जाता है तो सबसे एक इंपॉर्टेंट पड़ाव आ जाता है, वो है कॉन्ट्रैक्ट का। और कॉन्ट्रैक्ट मोस्टली यहाँ पे जर्मन लैंग्वेज में होता है। तो अगर आपको जर्मन लैंग्वेज में कोई कॉन्ट्रैक्ट मिलता है अपार्टमेंट का, तो अगर आपको जर्मन आती है तो अच्छी बात है, पर अगर नहीं आती है तो ट्राई करना उसको ट्रांसलेट करने में, या फिर किसी की हेल्प लेना जो उसे ट्रांसलेट करा सकता है, ताकि आप पूरा वो कॉन्ट्रैक्ट ठीक से पढ़ो। रीजन बीइंग कि यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट में बहुत सारे ऐसे क्लॉजेस होते हैं जो आपको पढ़ने बहुत जरूरी है। जैसे अगर मैं कुछ एग्जांपल दूं तो डिपॉजिट, जो डिपॉजिट होता है जर्मनी में वो यूजुअली आपका जो रेंट है वो तीन मंथ का rent is equal to your deposit. And कुछ और चीजों के बारे में बताऊं तो यहाँ पे जो अपार्टमेंट है वो आपको कितने ड्यूरेशन के लिए मिला है, क्योंकि एट टाइम्स ये होता है कि जो ओनर है वो कुछ टाइम के लिए किसी दूसरे कंट्री में शिफ्ट हो रहे हैं, तो आपको अपार्टमेंट बस वो डेढ़ साल के लिए मिल रहा है, दो साल के लिए मिल रहा है, तो टाइम ड्यूरेशन भी चेक करना बहुत जरूरी है, वो आपके कॉन्ट्रैक्ट में लिखा होगा। प्लस अगर आपका अपार्टमेंट आपको अगर खाली करना है तो ये भी बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट्स में लिखा रहता है कि मिनिमम ड्यूरेशन कितना है जो आपको उस अपार्टमेंट में आपको रहना पड़ेगा, क्योंकि अगर वो कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है कि आपने दो साल उस अपार्टमेंट में रहना ही है और अगर दो साल के पहले आप अगर आप वो अपार्टमेंट खाली करते हो तो आपका डिपॉजिट फिर कट हो जाएगा या उसका मतलब कुछ हाफ अमाउंट कट होगा। प्लस आप अगर अपार्टमेंट उसको सबलेट कर सकते हो, नहीं कर सकते हो, प्लस अगर कोई डैमेजेस हो जाते हैं तो कौन उसका रिस्पॉन्सिबल होगा, इधर you would be responsible पूरा उसको पे करने में, या उसको कोई भी नुकसान हो जाता है, कुछ भी अपार्टमेंट में दिक्कत हो जाती है तो उसको ठीक करने में आप रिस्पॉन्सिबल होंगे या फिर ओनर भी रिस्पॉन्सिबल होगा। तो ये बहुत सारी चीजें हैं जो apartment to apartment and owner के हिसाब से चेंज हो सकती है। तो ये सारी चीजें कॉन्ट्रैक्ट में बहुत ही जरूरी है, आपने ध्यान से पढ़नी चाहिए। तो एक बार आपका कॉन्ट्रैक्ट साइन हो जाता है तो मूव इन होने से पहले आपने एक चीज इंपॉर्टेंट है ध्यान देनी है कि आपने जो अपार्टमेंट है वो एक बार इंस्पेक्ट करना है। रीजन बीइंग कि आपका वो जो अपार्टमेंट है वहां पे अगर कोई छोटे से डैमेजेस होंगे या कोई भी प्रॉब्लम होगी वो आप जो ओनर है या एजेंट है उनको कन्वे कर सकते हो, तो जरूरत के हिसाब से वो उनको रिपेयर करेंगे या फिर आप एटलीस्ट आपकी तरफ से आपने बताया होगा कि ये डैमेजेस ऑलरेडी है, तो एक ऐसे कोई प्रोटोकॉल होगा जिसके ऊपर मेंशन किया जाएगा कि ये पहले से ही डैमेजेस है और आपने भी साइन करी होगी, तो ये हाईलाइटेड पहले से ही होगा। ऐसा नहीं होगा कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपकी वजह से ये डैमेजेस हुए हैं। तो आपकी सेफ्टी के लिए ये भी इंपॉर्टेंट चीज है, प्रोटोकॉल पे साइन करना और ये सारी चीजें मेंशन करना। जैसे कि मैंने आपको बताया जर्मनी में अपार्टमेंट मिलना बहुत मुश्किल है एंड डिमांड भी इतनी ज्यादा है, तो ऐसी जगहों पे फिर स्कैम्स भी होते हैं और ऐसे स्कैम्स के आपको पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि ये जो एडवर्टाइज करने वाले होते हैं वो ऐसे फैंसी पिक्चर्स डालते हैं और आपको लगता है कि अरे ये तो बहुत ही ब्यूटीफुल सा अपार्टमेंट है और इस जगह पे तो डेढ़ हजार यूरो प्राइस थी, बट ये अपार्टमेंट तो मुझे आठ सौ नौ सौ यूरो में मिल रहा है। तो ऐसी एडवर्टाइज होगी एंड प्लस आपको वो ओनर कहेगा कि मैं अभी अवेलेबल नहीं हूँ आपको अपार्टमेंट दिखाने के लिए क्योंकि मैं किसी कंट्री में हूँ बिजनेस ट्रिप के लिए, तो आप पहले ट्रांसफर करो पैसे एंड फिर मैं किसी को भेजता हूँ आपको अपार्टमेंट दिखाने के लिए, या कोई ना कोई तो रीजन देगा, in short to not be present, या पहले पैसे ट्रांसफर करने के लिए कहेगा। तो अगर जहां पे भी आपको पहले पैसे ट्रांसफर करने के लिए बात कह रहे हैं तो समझ लेना वहां पे कोई तो गड़बड़ है, क्योंकि इंपॉर्टेंट है आप अगर पर्सनली भी नहीं जा सकते हो अपार्टमेंट देखने के लिए और अगर आपने पिक्चर्स में भी देखा है या वीडियोस में देखा है तो it's important कि उसके बाद आपके पास कॉन्ट्रैक्ट आना चाहिए। तो एक बार आपके पास कॉन्ट्रैक्ट आ जाए, आपके सारे जो कंडीशंस है वो आपने पढ़ लिए एंड आप अगर एक्सेप्ट करते हो उसके बाद आप पैसे ट्रांसफर करते हो, then it still make sense. But otherwise अगर आप पहले ट्रांसफर करते हो पैसे तो I know बहुत सारे मेरे ऐसे भी नोन लोग हैं जिन्होंने अपार्टमेंट नहीं मिल रहा था एंड ऐसे उनको कोई ऑफर्स दिखी, उस चक्कर में उन्होंने जल्दी जल्दी डिसीजन लेके कुछ पैसे ट्रांसफर कर दिए, बट वो फ्रॉड केस निकला।
ऐसी चीजें भी होती है जर्मनी में, तो इन चीजों का जरूर ध्यान रखना। एंड कोई भी ऐसे आपको टेम्पटिंग ऑफर दिखे जो ऐसे गड़बड़ लगे तो उससे थोड़ा बच के ही रहना। तो ये रहे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपने ध्यान रखने हैं, specially while finding apartment in Germany. I hope आपको ये सारी इंफॉर्मेशन बहुत हेल्पफुल रहेगी, स्पेशली अगर आप जर्मनी आने से पहले ही अपार्टमेंट सर्च कर रहे हो तो। तो आपको अगर कोई क्वेश्चंस है, कोई इंफॉर्मेशन जाननी है तो मुझे कमेंट्स में जरूर लिखना, मैं डेफिनेटली ट्राई करूंगी आपके क्वेश्चंस का रिप्लाई करने का। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना, इसे और भी लोगों के साथ शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना आपके चैनल पे फॉरेन की दुनिया पे, क्योंकि और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस आने वाली है। एंड आप बहुत टाइम से वीडियोस देख रहे हो और बस वीडियो देख के जा रहे हो, तो ऐसा मत करो यार, थोड़ा मोटिवेशन दो, थोड़ा सब्सक्राइब करो। एंड Instagram पे भी जरूर फॉलो करना, क्योंकि Instagram पे तो आपको ऑलमोस्ट एवरी डे नई नई इन्फॉर्मेशन पता चलेगी। एंड अभी हम मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Until then, auf Wiedersehen.